जय श्री राम। आइए आज बात करते हैं शनि यदि अष्टम भाव में हो तो किस प्रकार का परिणाम आपको दे सकता है। देखिए, अष्टम भाव मृत्यु का भाव है, अष्टम भाव पतन का भाव है, अष्टम भाव से गूढ़ विद्याएँ देखी जाती हैं, अष्टम भाव पैतृक संपत्ति का भी है। ऐसी स्थिति में शनि का यहाँ बैठना इन सब चीजों को मुख्यतः प्रभावित करता है, क्योंकि शनि आयु का कारक माना गया है, आयुष्य कारक माना गया है। इस वजह से अष्टम में बैठा शनि आयु की वृद्धि करता है। और एक को जो नियम है, वैसे मैं उस नियम के बारे में पहले बता चुका हूँ, स्थान हानि करो जीव स्थान वृद्धि करो शनि, जो नियम है वो ऐसे नहीं लगता, लेकिन फिर भी अष्टम में बैठकर शनि आयु की वृद्धि करता है, ये सामान्यता देखा गया है। ये एक चीज और दर्शाता है, ऐसे में जब शनि अष्टम भाव में हो तो अप्रत्याशित मृत्यु नहीं होती, अचानक से दुनिया से जाने का योग नहीं बनता, तो परिपक्व होकर आप दुनिया से जाएँगे। जैसे जो महामृत्युंजय मंत्र है उसमें जैसे कहा गया है ना कि पके हुए फल के समान होकर गिरे, वैसा ही कुछ शनि अष्टम में देखा जाता है। शनि अष्टम में यह भी दर्शाता है कि व्यक्ति के जीवन में जो ग्रोथ है वो तेजी के साथ नहीं होती, वो बांध के रखता है चार्ट को। यहाँ तक कि अगर गोचर में भी शनि अष्टम में आ जाए तो उसको, अगर चंद्रमा से अष्टम में आ जाए तो उसको ढैया कहा जाता है। कारण ये है कि जब अष्टम भाव में शनि का गोचर हो या जन्म कुंडली में भी बैठा हो तो वो आपके दशम भाव जो कि कर्म का है, धन भाव और साथ ही साथ संतान भाव, इन तीन भावों पर दृष्टि डालता है। तीनों भावों की हमारे जीवन में बहुत ज्यादा उपयोगिता है, तो इस वजह से एक क्रूर ग्रह का इन तीन भावों पर दृष्टि आना अच्छा नहीं माना गया है। यही कारण है कि जितने भी ज्योतिषीय ग्रंथ हैं उनमें से किसी ने भी इस प्लेसमेंट की तारीफ नहीं की है। अब बात करते हैं कि शनि यदि अष्टम में हो तो किन-किन भावों को देखेगा और उन भावों पर दृष्टि डालने की वजह से जातक के ऊपर क्या असर पड़ेगा। देखिए, जब कभी भी शनि अष्टम भाव में होगा तो उसकी तीसरी दृष्टि दशम भाव पर आएगी। तीसरी दृष्टि को सामान्यतः शुभ नहीं माना जाता और इसे वक्र दृष्टि कहा जाता है। जब शनि की तीसरी दृष्टि कर्म भाव पर हो तो ये दर्शाती है कि जीवन में बहुत मेहनत से, बहुत हार्ड वर्क से करियर सेटल होता है, आसानी से नहीं मिलता करियर में कुछ भी, और यंग एज से ही बंदा कमाने लग जाता है, वो भी शनि से हम देखते हैं। शनि की तीसरी दृष्टि कर्म भाव पर आने से आपको नीचे तबके के काम से करियर की शुरुआत करनी पड़ती है। ये देखने में आया है कि व्यक्ति को कार्य क्षेत्र में जाने के लिए पहले बेसिक लेवल का काम सीखना पड़ता है, फिर ग्रेजुअल इंप्रूवमेंट होते होते वो ऊपर जाता है, अगर कुंडली में ऊपर जाने के योग हो तो। इसके बाद वो आपके धन भाव को देखता है। देखिए, कर्म और धन दोनों पर यदि शनि की दृष्टि आ गई तो आपके कार्य क्षेत्र में शनि की प्रधानता होनी लगभग तय है। वो दर्शाता है कि शनि से संबंधित कार्य क्षेत्र ही आपको सूट करेगा। सूट करेगा, इस पर भी हम चर्चा कर सकते हैं कि ये निर्भर करता है कि शनि इस पत्रिका में किस भाव का स्वामी है। यदि वह शुभ भाव का आधिपत्य लेकर अष्टम भाव में बैठा है और तब धन भाव और दशम को देख रहा है, तब तो ये बात सही है कि शनि संबंधित कार्य करने में आपको फायदा रहेगा। परंतु यदि शनि कुंडली में शुभ भाव का स्वामी नहीं है, त्रिक स्थान अधिपति है, ऐसी स्थिति में उस शनि के काम करने से बचे या उसको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस ना हो आपके उस आ, काम में, तभी लाभ रहेगा। इसके अलावा ये शनि पंचम भाव पर दृष्टि डालता है। हम जानते हैं पंचम भाव विद्या का है और शनि तमस का कारक ग्रह है, तो ये दृष्टि विद्या अध्ययन में रुकावटों को प्रदर्शित करती है। साथ ही साथ शनि नपुंसक ग्रह है और पंचम भाव संतान का है, तो यहाँ पर भी ये कोई विशेष लाभकारी नहीं है। कई केसेस में ये देखा गया है कि संतान प्राप्ति को में विलंब करवाती है शनि की दसवीं दृष्टि यदि इस भाव पर हो। एक चीज और समझिएगा, देखिए शनि यहाँ पर पंचम भाव से चौथे भाव में बैठा है, यानी कि विद्या के सुख में बैठा है। ऐसे लोग जीवन में वो काम नहीं कर पाते हैं जिस चीज की विद्या उनने ग्रहण की होती है। कहने का अर्थ यह है, देखने में आता है कि व्यक्ति की पढ़ाई किसी और विषय की हुई थी और उसने as a as a career कुछ और ऑप्ट किया, उसकी संभावना भी शनि के अष्टम में होने से बढ़ती है। आ, कुछ किताबों ने यह भी कहा है कि अष्टम भाव में बैठा शनि चर्म रोग को प्रदर्शित करता है। अब बात करते हैं अलग-अलग लग्नों में शनि यदि अष्टम भाव में हो तो क्या प्रभाव होगा। शुरुआत करते हैं मेष लगन से। देखिए, अगर मेष लगन आपका है और अष्टम भाव में शनि है तो वृश्चिक राशि में होगा। वहां से उसकी तीसरी दृष्टि मकर पर आएगी जो उसका अपना घर है। आ, अपने भाव पर दृष्टि उस भाव को सुगठित करती है, उस भाव की वृद्धि होती है, ऐसा शास्त्रों का मत है। तो उस अनुसार कहा जा सकता है कि व्यक्ति हार्ड वर्किंग होगा। अच्छा, ये योग एक और भी बात बताता है कि आपकी कुंडली का लाभ का स्वामी भी इस कुंडली में शनि बनेगा, और अगर वो धन भाव को देख रहा है तो लाभ भाव और धन भाव में कुछ संबंध बन गया। ये आर्थिक दृष्टिकोण से अच्छा योग है यदि आपके अष्टम में शनि बैठा है और वो सेकंड हाउस यानी कि शुक्र की राशि को देख रहा है।
फिर ये शनि यहाँ पर बैठकर सिंह राशि को भी देखेगा, जो कि संतान के भाव में पड़ती है। वहाँ विलंब और ये परेशानियों का कारक बन सकता है, क्योंकि पंचम भाव से भी शनि मारक बनता है, क्योंकि वो सप्तम का स्वामी बनेगा पंचम से। इस वजह से अष्टम भाव में बैठा शनि वृश्चिक मेष लगन के लिए, क्षमा कीजिएगा, संतान प्राप्ति के लिए कुछ ज्यादा शुभ नहीं है, लेकिन कर्म और आर्थिक उन्नति के लिए अच्छा है। अब बात करते हैं वृषभ लगन की। वृषभ लगन में यदि अष्टम भाव में शनि हुआ तो वो धनु राशि में होगा। फिर उसकी तीसरी दृष्टि कुंभ राशि पर आएगी, जो कि दशम भाव में है, तो यथावत वही स्थिति बनी रहेगी जो अभी मेष के लिए कही। आ, उसमें भी कार्य क्षेत्र में व्यक्ति को मेहनत करते हुए आगे बढ़ने के योग बनेंगे उस कुंडली में। लेकिन एक खास बात और भी है, उस कुंडली में भाग्य का स्वामी भी शनि बन जाता है। तो हम ये कह सकते हैं कि भाग्येश होकर शनि दशम को देख रहा है, भाग्येश होकर शनि धन भाव को देखेगा। तो वृषभ लगन में भाग्येश होकर वो धन भाव को देखेगा, ये भी एक अच्छा योग है। और पंचम भाव में कन्या राशि आती है वृषभ लगन के लिए, और नवम का स्वामी शनि बनता है, यानी नवमाधिपति संतान भाव को देख रहा है। ऐसे में संतान प्राप्ति के योग बनाता है, विलंब के साथ ही सही लेकिन बनाता है। तो वृषभ लगन में जब इन तीन भावों पर शनि की दृष्टि आती है तो लगभग सभी का फायदा होता है। सिर्फ नवम भाव यानी पिता के सुख में कुछ कमी को दर्शाता है, क्योंकि नवमेश अष्टम में गया। अब बात करते हैं मिथुन लगन की। मिथुन लगन में जो स्टोरी है वो थोड़ी सी डिफरेंट और इंटरेस्टिंग हो जाती है। कारण क्या है कि मिथुन लगन में नवमेश अष्टमेश दोनों शनि बनेगा और अष्टम भाव में ही विराजित है, तो अधिक फल उसे अष्टम के देने चाहिए। ऐसी स्थिति में जिन जिन भावों पर शनि की दृष्टि आएगी वो भाव प्राप्त तो होंगे, लेकिन कुछ ना कुछ उसमें क्या बोलते हैं वो टर्म एंड कंडीशन अप्लाई हो जाएगी, या यूँ कहूं उस भाव के पूर्ण फल लेने में दिक्कतें आती। ऐसे लोगों का केस में क्या देखा जाता है कि अगर आप, क्योंकि ये धन भाव को शनि देख रहा है मिथुन लगन में सेकंड हाउस में, तो बोलेंगे क्या पैसा है, तो बोलेगा व्यक्ति हाँ है। क्या आप उसका इस्तेमाल कर पा रहे हैं, तो उस तरह से नहीं जिस तरह से करना चाहिए। या यूँ कहे परिवार है, हाँ होगा, परिवार है, लेकिन क्या परिवार के साथ रहते हैं या परिवार का सहयोग मिल पाता है, तो वहां पर नहीं आएगा। मतलब कहने का अर्थ ये है कि मिथुन लगन में जब अष्टम भाव में बैठकर शनि कर्म, धन और संतान को देखेगा तो परेशानियों के साथ प्राप्ति को दर्शाता है। अब बात करते हैं कर्क लगन की। कर्क लगन में अष्टमाधिपति शनि स्वयं है, सप्तमाधिपति भी शनि है। जीवन साथी का जो रुझान है वो अपने परिवार की तरफ रहेगा, ये न, ये नजर आता है। अगर वो चंद्रमा को देख ले, अष्टम भाव में बैठा शनि कर्क लगन में यदि चंद्रमा को देख ले तो स्थिति थोड़ी खराब और हो जाती है वैवाहिक जीवन के लिए, क्योंकि चंद्रमा लग्नाधिपति है, ऐसे में सप्तमाधिपति अष्टम में बैठ के लग्नेश को देखना, ये स्थिति अच्छी नहीं बताई गई। अच्छा, उसके अलावा ये अष्टमाधिपति शनि आपके दशम को देखकर कार्यक्षेत्र में व्यवधान, धन भाव को देखकर धन भाव में धन प्राप्ति में बाधा, वाणी के लिए भी बहुत ज्यादा शुभ नहीं है, और पंचम भाव में वृश्चिक राशि आती है। कुल मिला के ये तीनों भावों में अपनी तरफ से कुछ ना कुछ नकारात्मक प्रभाव डालने का प्रयास करता है। परमात्मा की कृपा से यदि इस कुंडली में मंगल की दृष्टि उन भाव पर आ जाए जिस पर शनि की दृष्टि पड़ रही हो पहले से, तो वो जो हानि है वो काफी कम हो जाती है। अब बात करते हैं सिंह लगन की। सिंह लगन में अष्टम भाव में मीन राशि का शनि बैठेगा और उसकी तीसरी दृष्टि कर्म पर आएगी जहां पर वृषभ राशि है, और धन भाव पे कन्या राशि है, अगेन उसके मित्र की राशि है। पंचम भाव में यानी संतान भाव में वहां पर धनु राशि आती है। ऐसी स्थिति में क्या होता है कि कर्म के लिए और धन के लिए इतना नकारात्मक योग नहीं बनता। ये छठे का स्वामी होकर धन को देखना भी शुभ है। समझिएगा, कुंडली में दो छह दस ये भाव अर्थ के भाव कहे गए हैं, धन के भाव कहे गए हैं। तो यदि षष्ठाधिपति आपकी कुंडली में दशम को और सेकंड हाउस को देख ले तो अपने आप में एक कॉम्बिनेशन बनाता है जो फाइनेंस के लिए अच्छा है। इसके अलावा यदि छठे भाव का स्वामी शनि अष्टम भाव में पीड़ित अवस्था में हो तो ये अपने आप में एक हर्ष नामक विपरीत राजयोग बनाता है जो कि बहुत अच्छा परिणाम देने वाला हो जाता है। तो ये कुछ संभावनाएं रहती है यदि आपका सिंह लगन हो तो। अब बात करते हैं कन्या लगन की। कन्या लगन में पंचमेश और षष्ठेश बनता है शनि और वो नीच का हो जाता है अष्टम भाव। पंचमेश का नीच होना या स्वाभाविक ही अच्छे परिणाम नहीं देता, लेकिन ये नीच का शनि जिन तीन राशियों पर अपनी दृष्टि डालेगा वो तीनों राशि इसकी मित्र की है। मिथुन राशि दशम भाव में आएगी और तुला सेकंड हाउस में और मकर इसकी स्वयं की राशि पंचम भाव में। ऐसी स्थिति में यह है ज्यादा खराब नहीं है पंचम के लिए, इवन धन की प्राप्ति के लिए भी ये दिखाता है कि संघर्षों के साथ ही सही लेकिन चीजों की प्राप्ति हो जाएगी। इनके जीवन में होता क्या है, कन्या लगन में यदि अष्टम में शनि हो, उतार चढ़ाव बहुत बड़े बड़े आते हैं। एक स्थिति पर राजा और दूसरी स्थिति पर रंक वाली स्थिति बन सकती है, क्योंकि देखिए शनि जितना कुंडली में बली हो ना उतना जीवन में अंकुश के साथ तरक्की होती है। और जब शनि नीच हो जाए या पीड़ित हो जाए तो आपका जो ग्राफ है वो बहुत ऊंचा नीचा या उबड़ खाबड़ हो जाता है। तो आ, कन्या लगन में अष्टम भाव में बैठा शनि कुछ इसी तरह उसी तरह के परिणाम देता है। अब बात करते हैं तुला लगन में। तुला लगन में चतुर्थेश का अष्टम में जाना या पंचम के स्वामी का अष्टम में जाना, ये दिखाता है कि पैतृक संपत्ति मिलेगी कुछ परेशानियों के साथ। अच्छा, पंचम का स्वामी अष्टम में बैठ के वापस पंचम को देखता है तो ये दर्शाता है कि संतान अवश्य होगी, विलंब हो सकता है लेकिन संतान प्राप्ति के योग है। साथ ही साथ में धन भाव पर और कर्म भाव पर इस शनि की दृष्टि ये दिखाती है कि बौद्धिक स्तर के जुड़े किसी काम से आप कमाई करेंगे और ऊंचाइयां प्राप्त करने के योग बनते हैं। इस कुंडली में तुला लगन में यदि शुक्र पर शनि की दृष्टि आ जाए इस स्थिति में तो भी वो बहुत अच्छे परिणाम देता है। अब बात करते हैं वृश्चिक लगन की। वृश्चिक लगन के लिए अष्टम भाव में मिथुन राशि का शनि आता है। कुंडली में स्वामी बनता है वृश्चिक लगन में वो तीसरे भाव का और चौथे भाव का। तृतीयेश का अष्टम में जाना ये दर्शाता है कि आप मेहनत करेंगे और वो मेहनत दूसरों के लिए होगी, अपने लिए करते हैं तो वो विफल हो जाती है। शास्त्रों में इसका एक नाम दिया गया है, इसे मृत्यु योग कहा गया है। तो मृत्यु योग का निर्माण इसमें होता है कि आपके एफर्ट दूसरों के काम आते हैं, आपके खुद के लिए नहीं। चतुर्थेश का अष्टम में जाना अगेन वो दिखाता है पैतृक संपत्ति मिलने की प्राप्ति के योग है, अगर ये मंगल को भी देखे तो। आ, इसके अलावा ये कुंडली में कर्म भाव पर और धन भाव पर कहीं ना कहीं रुकावटें डालता है, पैसे समय पे ना आ पाना, आ, जो इनकम होती है टूट टूट कर आना, उसकी संभावना को बढ़ाता है। राहु का प्रभाव भी यदि शनि के साथ कहीं हो, दशम पर या धन पर, तो अनर्गल तरीकों से आय के योग भी यही शनि बनाता है। अब बात करते हैं धनु लगन की। धनु लगन में धनेश अष्टम भाव में कर्क राशि का है और वो तीसरे भाव का स्वामी भी है। तो तीसरे भाव के स्वामी के लिए जैसा मैंने वृश्चिक लगन में कहा, वह वो मुझे यहाँ पर भी कहना पड़ेगा कि आपकी मेहनत आपसे ज्यादा दूसरों के काम आएगी। लेकिन क्योंकि यहाँ पर धनेश अपने भाव पर दृष्टि डाल रहा है, ये भी एक इंटरेस्टिंग सी स्टोरी बना देता है। बिकॉज होता क्या है कि हम पढ़ते हैं या पढ़ाते हैं कि दूसरे का स्वामी या किसी भी भाव का स्वामी छह आठ बारह में हो तो वो शुभ परिणाम नहीं देता। लेकिन हम ये भी कहते हैं कि किसी भाव का स्वामी यदि अपने भाव को देख ले तो वो अच्छा परिणाम देता है। धनेश जब भी अष्टम भाव में हो तो यही कमोबेश स्थिति बनेगी। अच्छा, इस कुंडली में होता क्या है, यदि इस व्यक्ति से पूछा जाए कि क्या आपके पैसे लोगों ने मारे हैं या जो जो उन लोगों को आपने उधार दिया है उन लोगों ने पैसे वापस नहीं किए, तो इनका जवाब कई बार या अधिकतर हाँ में होता है।
लेकिन अगर हम अगला प्रश्न इनसे पूछे कि लेकिन उसके बावजूद आपके पैसे में कभी कोई कमी नहीं रही, मतलब जिन लोगों ने पैसे लिए वो आज भी दुखी है और आप आज भी वैसे ही हैं जैसे पहले थे, तो भी उनका उत्तर हाँ में आता है। तो ये है जब कभी भी शनि अष्टम में बैठ के धन भाव को देखे। अच्छा, पंचम पर भी दृष्टि उसकी आ रही है। अब धनु लगन में पंचम भाव में मेष राशि आती है। मेष पर शनि की दृष्टि बहुत ज्यादा शुभ नहीं मानी गई क्योंकि वहां पर वो नीच हो जाता है और लग्नाधिपति भी वो तेज होकर देख रहा है। तीसरा भाव पराक्रम का है। पराक्रम का स्वामी जिस भाव पर दृष्टि डाल रहा हो वो चीज के लिए आपको मेहनत करनी पड़ती है। इसका अर्थ ये है कि आपके कार्य क्षेत्र में भी आपको डबल मेहनत करनी पड़ेगी, धन धनार्जन के लिए भी मेहनत बढ़ जाएगी और संतान प्राप्ति में भी आसानी से नहीं होगी, थोड़ा सा भागा दौड़ी होगी, उसके बाद प्राप्त होगी। अब बात करते हैं मकर लगन की। मकर लगन में लग्नाधिपति अष्टम में जाना निश्चय ही बहुत अच्छा योग नहीं है। अगर यहाँ पर वो पीड़ित अवस्था में हो तो कुंडली को बहुत क्या कहूँ हार्ड वर्किंग बना देता है, मेहनत करनी पड़ती है, तब जाके भी आ, मान सम्मान उस तरह का नहीं मिलता जिस तरह का मिलना चाहिए। लेकिन आ, मकर लगन में अष्टम भाव में बैठकर शनि अगेन सेकंड हाउस में अपने घर को देखेगा, जो आर्थिक दृष्टिकोण से अच्छा है। पंचम भाव में भी उसके मित्र की राशि आएगी, वृषभ राशि आएगी। वृषभ पर उसकी दृष्टि शुभ मानी गई है। विलंब हो सकता है संतान प्राप्ति में, लेकिन संतान प्राप्ति अवश्य होगी, इसके योग बनाता है। शनि दशम भाव पर भी दृष्टि डालता है। लग्नेश होकर दशम पे दृष्टि डालने का अर्थ यह है कि आप अगेन अपनी मेहनत से, अपने एफर्ट से, अपने पैसे को, अपने कर्म को और अपनी संतान की उन्नति के बारे में सोचेंगे। नेचर ने आपको, प्रकृति आपको इतना सपोर्ट नहीं करती जितनी आपके एफर्ट लग जाते हैं इस काम में। अब बात करते हैं कुंभ लगन की। कुंभ लगन में अष्टम भाव में ऑब्वियसली लग्नेश का अष्टम में जाना शुभ नहीं है, लेकिन यहाँ कन्या राशि का होता है। कन्या राशि उसकी मित्र राशि है। और देखिए लगन कुंभ है तो आप के सोच, आपका ज्ञान अधिक है और कन्या राशि में जाना अगेन वो एक ऐसी राशि है जो ज्ञान को रिप्रेजेंट करती है, बौद्धिक क्षमता को रिप्रेजेंट करती है बुध की राशि होने के कारण, तो व्यक्ति इंटेलिजेंट बहुत होता है, उसमें कोई कमी नहीं होती। फिर वो इंटेलिजेंट पर्सन जब अपने पंचम भाव को भी देखेगा, यानी कि बुध के दोनों घरों पर शनि की दृष्टि आ गई। ऐसी स्थिति में बुध यदि कुंडली में बली है और लग्नेश का प्रभाव दोनों राशि पर है जैसा कि दिख रहा है, तो ये दिखाता है कि व्यक्ति की बौद्धिक क्षमता बहुत गूढ़ विद्या अर्जित करने में उसका इंटरेस्ट रहता है। ज्योतिष में आ सकता है, occult साइंस में वो बहुत कुछ अचीव कर सकता है, रिसर्च वर्क में वो बहुत अच्छा कर सकता है, वो यहाँ पर नजर आता है। साथ ही साथ में उसको ये कहा जाता है कि प्रभु आप की मेहनत आपके काम नहीं आएगी, आप जितना एफर्ट करते हैं, जितना प्रयास करके चीज़ों को देखते हैं, कोई दूसरा होगा जो उसका लाभ लेके जाएगा या आप उस लाभ को दूसरे को दे देंगे। जनरली इनके साथ होता भी यही है कि व्यावसायिक रूप से अपना क्रेडिट दूसरे को देना पड़ जाता है। काम ये करते हैं, नाम किसी और का हो जाता है, वो इस कुंडली में योग बनता है। अब बात करते हैं मीन राशि की, मीन लगन की, क्षमा कीजिएगा। मीन लगन में सेकंड हाउस में मेष राशि आएगी और यहाँ पर शनि उच्च का हो जाएगा। लाभ का स्वामी उच्च का होकर धन भाव को देख रहा है। स्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से बहुत अच्छी है। साथ ही साथ ये इस कुंडली में द्वादश भाव का स्वामी भी है। देखिए, अगर ये द्वादश का स्वामी होकर अष्टम में पीड़ित है तो विमल राजयोग बना देगा, और अगर ये पीड़ित नहीं है तो आर्थिक दृष्टिकोण से अच्छा फल दे देगा, यानी दोनों हाथ में लड्डू है। ये स्थिति बनती है यदि मीन लगन में अष्टम में शनि हो। और जो मैंने फल पहले बताया कि मेहनत तो भाई हर एक कुंडली में जब शनि अष्टम में वो होती ही है, जल्द उम्र से कमाने के योग बन जाते हैं, नीचे से तबके से काम करके, क्योंकि शनि श्रम का कारक है, नीचे से ऊपर उठने वाले ये लोग होते हैं, तो वो तो इसमें भी लगेगा। लेकिन मित्र राशि और शत्रु राशि के आधार पर हम ये देख सकते हैं कि इन तीन भावों में वो किस पर नकारात्मक प्रभाव ज्यादा डालेगा। यहाँ एक बात और समझिएगा, शनि सप्तम भाव में दिग्बली होता है, अष्टम भाव में भी उसके पास दिग्बल होता है। ऑब्वियसली उतना नहीं जितना कि सप्तम में प्राप्त होगा, लेकिन सप्तम से अगले घर में या सप्तम से पिछले घर में भी उसको दिग्बल प्राप्त होता है। जो षडबल मैनुअली निकालते हैं वो मेरी बात को समझ रहे होंगे कि, कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो ऐसी स्थिति में शनि यहाँ पर बली अवस्था में है, उसका प्रभाव जिन जिन भावों पर होगा वो जरूर उसको उसके ऊपर इम्पैक्ट डालेगा। इस वीडियो को थोड़ा मैंने अलग रखा, उसका कारण ये था कि जो कश्यप ऋषि का मत इस अष्टम भाव के शनि पर था, तो उन्होंने मुख्यतः ये बताया कि शनि किस प्रकार की मृत्यु अष्टम भाव में बैठकर दे सकता है। मुझे लगता है कि मृत्यु सभी को आनी है, एक अटल सत्य है, अकाट्य सत्य है। ऐसे में उसके ऊपर चर्चा करके कि अच्छा आप ऐसे मरोगे या आप ऐसे जिंदगी छोड़ के जाओगे, वो उतना ज्यादा फ्रूटफुल नहीं है, इसलिए मैंने वो चीजें आप लोगों के साथ शेयर नहीं की। परंतु फिर भी आप लोगों की रेफरेंस के लिए मैं वो टेबल आपके सामने शो कर रहा हूँ जिसमें शनि बारह अवस्थाओं में अष्टम में बैठ के किस प्रकार का फल देता है। तो ये वो बारह स्थितियाँ हैं जिनके अनुसार यदि शनि अष्टम भाव में बैठा हो, उच्च राशि में, उच्च नवांश में, शुभ वर्गों में, तो किस किस प्रकार से मृत्यु हो सकती है। आप इसको पढ़िए, अगर लगाना चाहें लगा कर देखिए और बताइए कि ये कितना सही कितना गलत है।
आशा करता हूँ ये तरीका भी आपको अच्छा लगा हो। यदि अच्छा लगा हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और इसमें क्या-क्या कमी रही, आप और क्या-क्या सुनना चाह रहे थे। ज्योतिष संबंधित और वीडियो के लिए आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और विषय के साथ। जय श्री राम। जय श्री राम। आइए आज बात करते हैं साढ़े साती जिंदगी में कितनी बार आती है और जब जब वो आती है तब तब हमारे लिए।